कि कुरोना वाइरस का खत्रा देश में बढ़ता ही जा रहा है भागलपूर में भी कुरोना वाइरस के कई संदिध मरीज मिले हैं लेकिन अब तक एक में भी पूष्टी नहीं हुई है इन्ही सवालों के साथ कई सवाल हम आज लेकर के आए हैं योजनागर के संस्थापक स्वाइब सब्सक्राइब का सब्सक्राइब करेंगे लोगों से कोरोना वाइरस का संक्रमन जिस तरह से फैल रहा है इसके लिए मैं पब्लिक से यही अपील करोगा कि आप सभी अपने अपने आपको साफ सुतनारा अपने अगल बगल साफ सफाई रखें और अगर जो खास जिनको डियाविटीड है और जो ठोड़े उमर दराजены इसी लोगों का अपने ने worst कर दियान ने इसे महामारी घोसित कर दिया outta लेकर करते आप क्या कहेंगे क्र्रोण वायरिस से जोड़ कर का बिएक बीमारी है है जिसका सभी देश के सभी साइंटिस्ट सभी लोग और सभी डॉक्टर्स लगे वे हैं कि इसकी दवाबनाने में और उमीद है कि जल्द ही इसकी दवाब बन जाये गी अभी हाल में ही अमेरिका के प्रेसिडेंट डॉनाल्ड ट्रugh आपने भी बोला कि first phase इसका complete हो गया है तो उमीद करते हैं कि जल्द इसकी तबाब बन जाए और देखिए economy के ओपर तो असर पड़ना लाजमी है तो ठीक है अब यह है तो पहले हम इससे तो बचें फिर economy भी सुधर जाएगी इन सवालों से थोड़ा पीछे हटते हैं आप योजना घर चलाते हैं सरकारी योजनाओं की जानकारी लोगों को देते हैं तो सर आपकी योजना घर है इसका उद्देश क्या है सर उद्देश तो है कि सरकारी योजनाओं को मतलब लोगों तक पहुंचाना जो सरकार की योजनाओं हैं चाहे वो बिहार सरकार की हो और केंदर सरकार की हो एकसा अफसर होता है कि लोगों तक योजनाओं की जानकारी नहीं होती है, जिस कारण से योजनाय उन तक नहीं पहुंच पाती है। वे जो लोग होते हैं, तो उनको जानकारी होने के बाद भी उसका लाब नहीं ले पाते हैं, तो इसे उध्य देश के साथ योजणावर को वोग ने अस्तापीत किया है. अपने पिछले दिनों अंतराश्ट्य महिला दिवस पर कारिकर्म किये थे उस पर केंदर के क्या संदिश दिया थ्क आ झ़ीज में। वन्हों कैंद्व संदिस दिया गया कैसा रहा थे वह कारिकर्म हमने किया थाопर बेंन। तो वहां की महिलाओं को हमने सेनेटरी पैड का वितरं किया था जो केंदर सरगार के द्वारा एक रुपे में उपलब्ध है और उसके अलावा हमने वहां की महिलाओं को साफ सफाई कैसे रखी जाए किस प्रकार से रखी जाए इस बारे में भी बताया था और आने वाले समय म तो इसमें भी हम एक कारेक्राव में इसी तरीके सा और बस्तियों NICK करने जा रहे हैं इसमें हम कम और रिले आपको कितना सयोग तो हमें अच्छे तरीके से मिल रहा है उनोंने हमें पहले दिन से सयोग किया है और पशी बार राशंकाड का भी काम किया था उसमें भी हमारे नक्षाय। ब्लॉक में हमारे लिए एक लेटर भेजा ताकि परिवारों का बन सके और आज नातने गर ब्लॉक में लोग उने फॉर्म जमा करवाया है और वहां हम लोग में फॉलॉप किया तो उन्हों ने कहा कि आपका काम प्रॉसेस में है तो हमें जीला प्रसासन की तरफ से आज तक कह अगला कारेटरम करने जा रहे हैं तो यह की कोरोना वाइर manufactured लोगों को जागुर्ण करने जा रहेárias कही चोटी चोटी बस्ती हो में उसके अलावा हम लोग जो है यह इसटूदेंट के लिए जो हमारे भागलपूर में जो छात रही हैं तो उन लोगों के लिए जो जाइगा और इसमें जीला प्रेसाञ सर्का भी हमको पूरा सयोग है तो बहुत जल्द आप अमारे उस कारेखनें के भारे में सुमीगें। ये quand correct Shipha Obie STUDENT 22 के बारे में जानकारी थी कि आप अपने योज नागर के जो संस्था चाहते हैं उसके बारे हम जानकारी दे रहे थे लेकिन हम थोड़ा इन सबाश फूड़ा पीछे भी हटते हैं हम आपसे थोड़ा राजनीती की भी सवाल करना चाहते हैं अब हाल ही में जोतीराज जिन्धिया जोहें तो कॉंग्रेस को चोड़ करें BGP में सामीड उस पर आप क्या प्रप्तिके बैदार होगी का बढ़ी? तो उन्होंने बस हम तो यही उमीद करेंगे कि वो जिस दल में भी रहें अपने छेतर के लिए काम करें तो वो ज्यादा इसलिए अभी कहना कुछ भी जल्दबाजी होगी तो समय बताएगा बाकी मेरे खाल से उनका अपना नीजी फैसला और वो ज्यादा बहतर पोजिशन मे पैसे और यह सब चीजे इतने महिने नहीं रखते तो प्रतिष्ठा की बात है तो फैसला होंगा मैं मिजी कहुँआ है अब बरतवान समय में जो राजदीती है वह गर्माई हुई है ऐसे में भागलपूर में आगामी चुनव में आप कैसे चेहरा को देखना पसंद करेंग भागलपूर में ऐसी बहुत सी समस्याइं हैं जो जिसका निवारनास तक नहीं हो सका चाहे वो बोड़ानात पूल हो चाहे वो जाम की समस्या हो चाहे वो सड़क की समस्या हो चाहे वो एक प्रॉपर आटो स्टेंड या इस तरह की समस्याइं जो बेसिक समस्याइं आप दे पास सारे पोल वोल खड़े रहते हैं बिजली के तो ऐसे बहुत सी समस्या हैं जो आज तक निवारन नहीं हो पाया हर बार जो भी हमारे जन प्रतिनीदियों उन्होंने हर बार यही का तो मैं चाहूंगा कि इस बार एक कोई युवा नेता आगे आए क्योंकि युवा नेता आ करने का तो जब युवा नेता है तो आप युवा नेता की बात कर रहे हैं तो कहीं ऐसा नहीं है अंदर-जनल का वेविया को सकते हैं प्ल्की घुबथ हो ऊंट है हैं प्र चैरा दो सолов्सक्षा में कंसे कुई ऐसा यूवा निता है मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता पर मेरे खाल से आप कोई सारा ही काफी है तो चुनाओ में लोग लुगहवन बादे करते हैं जो वोट मांगने के लिए आते हैं तो कई बादे करते हैं कि विकास के कारे करेंगे लेकिन जब चुनाओ जैसे ही खतना होता है, अपनी कुरसी पर बैड़ जाते हैं, सारे बादे भूल जाते हैं, ऐसे में आप जो जनता है उस से क्या अपील करेंगे? मैं जनता से यही अपील करूगा कि एक तो आप जब भी वोट करें तो वोट करते समय आप इस बात सिखता है वो कहां तक कर सकता है हर चीजों को देखते हुए आप बोट करें क्योंकि आपका एक फैसला पूरे सहर का फैसले के उपर सहर के सभी पब्लिक से मेरी यही अपील है कि एक सही कैंडिडेट चुने एक युवा नेता को इसलिए मैं वार और फोर्स कर रहा हूं क्योंकि युवा नेता कहीं ना कहीं एक डिफ्रेंस ला सकता है इसलिए तो इन सवालों से फिर पीछे हम आते हैं एक बड़ हम फिर आप से जानना चाहेंगी कि दो कुरोना वाइरस है उससे जितना कुरोना वाइरस देश में फैला नहीं है उससे ज़्यादा लोग डर गए हैं सहं के डैसत में एसे में आप आम जणता से क्या अपील करेंगे और आपका क्या संदेश होगा जनता समय ही अपील करूमा कि भीड भाड के लाकों में ना जाएं अपने हर जगत साफ सफाई रखें कम से कम मतलब अभी हो सके तो अपने दूल मिटी इस तरह के से बचें अपने काम करें लेकिन कोशिस करें कि अपने आदोतों में थोड़ा बदल आपके घर में अगर किसी को डाइविटीज हो इस तरह अगर कोई ऐसे आपके घर में हो तो उनका ज्यादा ध्यान रखें अपने खानपान का ध्यान रखें क्योंकि बेसिकली कोरोना वाइरस तब ज्यादा एफेक्टिव होता जब आपका इम्यून सिस्टम कमजोर है तो आप खानपान अगर आपका सही होगा तो डेफिनिटली आपके इम्यून सिस्टम भी सही होगा इसलिए मैं सभी से अपिल करूंगा कि अपना ख्याल रखें बस क्योंकि वही एक तोड़ है इस कोरोना वाइरस का आप अपना ख्याल रखें में तो सब ठीक है तो यह थे मान मारब के जी जूड़े रहते हैं सामाजिक सामाजिक जो सरवकार है उसमें हमेशा वर्चल कर हिस्टा लेते हैं तो आगे हमारे हमारी फिर बातचीत होगी मारब के जी वाल जी से तब तक के लिए धनिये बाद अपने स्रयोगी कामरा पसंद सुमित के साथ स्यदिना मुद्धिन सिल्ख टिवी भागतपूर